नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो आज हम बात करेंगे बारह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस पदों पर क्या है नई वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन है वो निकाला गया है। तो सभी बेरोजगार अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है, न केवल राजस्थान के बल्कि भारत के सभी जो बेरोजगार अभ्यर्थी है वो इस भर्ती के लिए क्या है अप्लाई कर सकते हैं। बात करें इस भर्ती की तो ये जीडीएस सेक्शन यानी ग्रामीण डाक सेवक की ये जो वैकेंसी है वो निकाली गई है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा 20/5/2023 को ये नोटिफिकेशन निकाला गया है और इसमें जीडीएस के 12,828 पदों यानी ग्रामीण डाक सेवक के पदों के लिए ये वैकेंसी 2023 है वो निकाली गई है आपके। इसमें आपके जीडीएस में दो प्रकार की है, एक तो बीपीएम यानी ब्रांच पोस्ट मास्टर और दूसरा असिस्टेंट ब्रांच ब्रांच पोस्ट मास्टर। इन दो पोस्टों के लिए ये वैकेंसीज आपकी 2023 के लिए निकाली गई है। टोटल 12,828 क्या है जो पोस्ट है वो है इसमें। बात करें तो 22 मई से क्या है आपके फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं और 11 जून तक क्या है ये फॉर्म है वो भरे जाएंगे। इसके अलावा बात करें तो इसमें जो यदि कोई आपके फॉर्म भरने में त्रुटि रह जाती है, गलती हो जाती है तो उसे आप सुधार भी कर सकते हैं। 12 जून से लेकर 14 जून तक क्या है कोरेक्शन डेट जो दी गई है 12 से 14 जून तक, तो आप 11 जून तक क्या है इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टोटल 12,828 पदों पर यह जीडीएस के लिए वैकेंसी है वो निकाली गई है। सैलरी भी दी गई है बीपीएम की 12,000 से 29,380 और एबीपीएम यानी असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर की जो वैकेंसी होगी उसके लिए 10,000 से 24,470 रुपये। ये टीआरसी स्लैब दिया गया है, ये रहेगा आपका। इसके अलावा इसमें बात करें आयु की तो आयु की गणना भी क्या है इसमें दी गई है और आयु की गणना आपकी लास्ट डेट तक की जाएगी, 11 जून तक की जाएगी। मिनिमम आयु आपकी 18 वर्ष और अधिकतम आयु 40 वर्ष। इसके अलावा जो कैटेगरीज है उनके लिए अलग से क्या है छूट भी दी गई है, उनकी भी बात करेंगे। 10वीं पास अभ्यर्थी क्या है इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकता है, यानी सभी के लिए ये भर्ती है जिन्होंने 10वीं पास की हो। मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है इसमें 10वीं पास है, 10th पास दिया गया है।
18 से 40 वर्ष की आयु वाले सभी अभ्यर्थी क्या है इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सीधी भर्ती है आपकी, ये दसवीं के अंकों के आधार पर क्या है आपका सिलेक्शन है वो लिया जाएगा। एज में छूट इस प्रकार दी गई है, एस सी एस टी के लिए पाँच वर्ष की है, ओबीसी के लिए तीन वर्ष की छूट दी गई है, ईडब्ल्यूएस के लिए छूट नहीं दी गई है, पीडब्ल्यूडी के लिए दस वर्ष की है, ओबीसी वाले पीडब्ल्यूडी के लिए तेरह वर्ष की है और एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के लिए पंद्रह वर्ष की है। यानी मैक्सिमम एज चालीस वर्ष है प्लस जो ये छूट दी गई है, यानी एस सी एस टी पैंतालीस तक अप्लाई कर सकते हैं, ओबीसी वाले तियालीस तक, ईडब्ल्यूएस की चालीस ही रहेगी, पीडब्ल्यूडी की पचास, पीडब्ल्यूडी ओबीसी की तिरपन, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी की क्या है पचपन वर्ष। तो ये आपकी क्या है अधिकतम आयु दी गई है। तो ये भर्ती आपकी सभी बेरोज़गार अभ्यर्थियों के लिए निकाली गई है। टेंथ पास की ये भर्ती है और इसके लिए आप क्या है भी ग्यारह जून तक क्या है आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको क्या है कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, साइकिलिंग की नॉलेज, और जहाँ पर आज आ, आप रहते हैं उसके आसपास की जो लैंग्वेज है उसकी जानकारी आपको क्या है आवश्यक है। तो ये मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है वो दी गई है, यानी लगभग सभी क्या है इस भर्ती के लिए अप्लाई है वो कर सकते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है, इसके माध्यम से आप क्या है ग्यारह जून तक इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो आपकी मेरिट लिस्ट है वो भी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर क्या है आपको जानकारी दे दी जाएगी। तो ये आपकी जीडीएस के लिए जो वैकेंसी है उसकी पोस्टें हैं, नोटिफिकेशन है वो निकाला गया है। तो इसके लिए आप न केवल राजस्थान के बल्कि पूरे भारत के जो बेरोजगार अभ्यर्थी हैं जिन्होंने दसवीं पास की है वो क्या है भी अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपको क्या है कंप्यूटर नॉलेज बताया गया आवश्यक है, लोकल लैंग्वेज की जानकारी होनी चाहिए। बाईस मई से लेकर ग्यारह जून तक क्या है आप अप्लाई कर सकते हैं। करेक्शन विंडो भी खुली रहेगी बारह जून से चौदह जून के बीच।